नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर Anirudh Vij आज आपके साथ बात करने वाला हूँ कि bariatric surgery के बाद पेशेंट्स को किस तरह की डाइट फॉलो करनी चाहिए। ये बहुत ही अहम सवाल है जो पेशेंट्स के दिमाग में काफ़ी बार आता है कि bariatric surgery के बाद वे अपना खाना पीना किस प्रकार ले पाएंगे या उनको खाने पीने में कोई दिक्कत तो नहीं आएगी या उसके बाद उन्हें किसी तरह की कमज़ोरी का सामना तो नहीं करना पड़ेगा। Bariatric surgery एक मेटाबॉलिक सर्जरी है जिसमें स्टमक और इंटेस्टीन्स का साइज़ रिड्यूस कर दिया जाता है। इसके बाद एक टाइम के खाने पीने की कैपेसिटी पहले के मुकाबले काफ़ी कम हो जाती है और जो कंबाइंड और मैल एब्जॉर्प्टिव प्रोसीजर्स है इसमें खाने का एब्जॉर्प्शन भी कम हो जाता है, तो कई तरह के बॉडी में जो न्यूट्रिएंट्स हैं उनकी कमी आ सकती है। तो इसी सब चीज़ों का हमें सर्जरी के बाद डाइट में ध्यान देने की ज़रूरत है। Bariatric surgery के बाद जो डाइट होती है उसे चार फेजेज़ में डिवाइड किया जाता है। फ़ेज़ वन की डाइट जो है वो क्लियर लिक्विड डाइट है। फ़ेज़ टू की जो होती है वह फुल लिक्विड डाइट होती है। फ़ेज़ थ्री की डाइट यानी कि सेमी सॉलिड या प्यूरीड डाइट कहलाती है और फ़ेज़ फोर की डाइट सॉफ्ट डाइट कहते हैं, जिसके बाद नॉर्मल डाइट शुरू हो जाती है। Bariatric surgery के बाद अगले दिन से ही डाइट आरंभ कर दी जाती है और इसमें लंबे समय पेशेंट को इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है। इस दौरान जब डाइट आरंभ करते हैं तो फ़ेज़ वन की डाइट क्लियर लिक्विड डाइट से शुरू की जाती है। ये ऑपरेशन के पहले दिन से चौथे या पाँचवें दिन तक दी जाती है। इस दौरान पेशेंट को सिर्फ लिक्विड पदार्थ जैसे कि पानी, नारियल पानी, फल फ्रूट का जूस, ग्रीन टी, नींबू पानी जैसी चीज़ें ही अलाउड होती हैं। इस समय वे केवल 30 ग्राम से 50 ग्राम की मात्रा ही एक टाइम पे ले सकते हैं और उन्हें ये क्वांटिटी जो है एक छोटे ग्लास या छोटे कप में डाल के धीरे-धीरे लेनी होती है, जैसे कि वो गर्म चाय ले रहे हैं। फ़ेज़ टू की जो डाइट है वो पाँचवें दिन पे शुरू होती है और पंद्रहवें दिन तक कंटिन्यू करनी होती है। इस दौरान वे लिक्विड की मात्रा बढ़ा सकते हैं और क्लियर लिक्विड के अलावा अन्य लिक्विड भी डाइट में ले सकते हैं, जैसे कि दूध, छाछ, लस्सी, दाल वगैरह ले सकते हैं और कई तरह के वेजिटेबल और टमाटर के सूप भी ले सकते हैं। इस इस फेज़ ऑफ डाइट में पेशेंट जो है 100 ग्राम की मात्रा तक एक टाइम में ले सकते हैं और उन्हें हर दो से तीन घंटे में इसको रिपीट करने की इंस्ट्रक्शंस दी जाती है।
फ़ेज़ थ्री की diet यानी कि प्यूरीड या सेमी सॉलिड diet पंद्रहवें दिन से शुरू होती है और ये एक महीने तक कंटिन्यू करनी होती है। इस diet के फ़ेज़ के दौरान पेशेंट को सेमी सॉलिड चीज़ें लेने का आदेश दिया जाता है। इसमें खिचड़ी, दलिया, मैश की हुई सब्जियां या मैश किए हुए फल या फिर मैश किए हुए चावल भी पेशेंट्स ले सकते हैं। जो खाने की क्वांटिटी होती है वह 100 से 150 ग्राम यानी एक छोटी कटोरी के बराबर ही लेना होता है और इसे एक चम्मच से धीरे धीरे लेना है 15 से 20 मिनट के दौरान। और इस diet को वह हर तीन से चार घंटे में रिपीट करते हैं। जो चौथी फ़ेज़ ऑफ diet है वो सॉफ्ट diet है, जो एक महीने के बाद शुरू की जाती है और लगभग छः हफ्ते से दो महीने तक लेने के लिए सलाह दी जाती है। इस सॉफ्ट diet में पेशेंट्स मुलायम उबले हुए चावल, मुलायम फल, मुलायम सब्जियां, बेसन के बने हुए चीला या फिर ढोकला आदि जैसी चीज़ें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस समय उनको पेशेंट्स को बताया जाता है कि उन्हें जो भी खाना खाना है वो पूरी तरह से चबा के खाना है और जल्दबाजी नहीं करनी है। खाने के टाइम पे उनको पानी नहीं लेना चाहिए और अगर उनको प्यास लगती है तो या तो खाने से एक घंटा पहले या फिर खाने के एक घंटे बाद ही पानी लेने की सलाह दी जाती है। छः हफ्ते से दो महीने के बाद जब पेशेंट साबुत खाने के आदी हो जाते हैं तब वे अपनी नॉर्मल diet शुरू कर देते हैं और नॉर्मल diet में वे रोटी, सब्ज़ी, दाल, चावल और सभी तरह की वस्तुएं इस्तेमाल कर सकते हैं। पर जो जनरल इंस्ट्रक्शंस है कि खाने को धीरे खाना, पूरी तरह से चबा के खाना और जल्दबाजी नहीं करना, ये सब इंस्ट्रक्शंस उनको तब भी फॉलो करने की ज़रूरत है। इस diet के साथ साथ पेशेंट्स के ऑपरेशन के बाद उनको सप्लीमेंट्स भी लेना ज़रूरी है, क्योंकि जब बॉडी में bariatric surgery के बाद रैपिड वेट लॉस हो रहा है तब बहुत सारे विटामिन्स, मिनरल्स, कैल्शियम आदि की डेफिशिएंसी आने का रिस्क होता है। इसलिए bariatric surgery के बाद दो से तीन दिन के बाद ही सप्लीमेंट्स देने का आदेश दे दिया जाता है और इन सप्लीमेंट्स को तीन से छः महीने तक कंटिन्यू रखना होता है। इन सप्लीमेंट्स में सबसे अहम भूमिका प्रोटीन की होती है, जो डेली पेशेंट्स को एक नियमित मात्रा में लेने की ज़रूरत है। इसके अलावा कैल्शियम, आयरन, मल्टीविटामिन, बायोटिन जैसे कई और से सप्लीमेंट्स हैं जो पेशेंट्स को दिए जाते हैं और ये ज़रूरत अनुसार तीन से छः महीने तक उनको कंटिन्यू करने होते हैं।